तीसरे दिन चला अक्षर पटेल का जादू दूसरे इनिंग में मेहन्दी असन मिराज की फिरकी में फजी टीम इंडिया हलो एंड वेल्कम एरिबडी स्वागत आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल क्रिकेट व्राइडिंग स्टार पर दोस्तो भारत और बांगलादेस के बीच खेले जा रहे हैं दूसरे टेस्ट मैच के तीसरे दिन गेंद और बल्ले के बीच दिल चस्प मुकाबला देखने को मिला तीसरे दिन का खेल सुरू होते ही इंडियन बॉलरों ने जबरजस्त गेंदवाजी करते हुए बांगलादेस के पांच विकेट मात्र 102 रन पे जटक लिए बांगलादेस के विकेटो के पतन का सिलस्या लगातार जारी रहा बांगलादेस ने 7 विकेट मात्र 169 रन पे गवा दिये वही बैटिंग करने उत्रे लिटन दास और नरूल हसन ने संघर स्पून्ड बैटिंग करते हुए बांगलादेस की पारी को संभाला और 60 रनों की एक छोटी सी पारी की साज़दारी कर टीम को एक सम्मान जनक इस्थिती तक पहुँचाया लिटन दास ने अंठान पे गेंदो पर सांदार 73 रन बनाये जबकि नरूल हसन ने अपनी छोटी सी पारी में 31 रन बनाये जबकि अस्विंग और सिराज ने दोदो विकेट और पुमेश यादो और जैदेव उनादकर ने एक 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 विकेट अपने टीम के लिए लिया दोस्तों 145 रनों के लक्ष का पीछा करने उतरी दूसरी पारी में टीम इंडिया की सुरुवात बेहत खराब रही और पूरी टॉप अदर मात्र 44 रनों के अंदर पवैलियन लॉट गई जी हाँ दोस्तों दूसरी पारी में टीम इंडिया महली हसन की फिर्की गेंदू में फर्स से हुए नजर आई और दिन का खेल समाफ होने तक मात्र पैताले सन बना चार महत्वपूर्ण विकेट गवा दिये अक्षर पटेल 54 गेंदू पर 26 जबकि ज़देव उनाद कट 8 गेंदू पर 3 दर बना कर नौट ओट रहा है वहीं दूसरी पारी में बांगला टाइगर्स ने जबरजस्ट वापसी करते हुए भारते बल्लेबाजों को अपने फिर्की के जादू में फसाद चौका दिया बांगला देश की ओर से दूसरी पारी में महरी हसन मिराज ने 3 विकेट जबकि कैप्टन सकिबल हसन ने एक विकेट चटका है दोस्तों उमीद करते हैं कल चौते इंडियन बैटर्स वापसी करते हुए मैच जीच सीरीज 2 जिरों से अपने नाम करेंगे तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना है क्रिकेट से जोड़ी तमाम जनकारी रोमांचक जनकारी और हाइलाइट के लिए सब्सक्राइब करें आपके अपने यूट्यूब चैनल क्रिकेट राइजिंग स्टार को और अपने भाई को सपोर्ट करते दोस्तों यार प्ल